Hey guys, welcome back. मैं हूँ रीना और आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ एक नई रेसिपी में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ झींगा मसाला की रेसिपी। तो चलिए फटाफट रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो झींगा मसाला बनाने के लिए यहाँ पे झींगे को ले लिया और झींगे को सबसे पहले करना है साफ़। तो साफ़ करने के लिए पहले इसके स्किन को इस तरह से निकाल देंगे, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो इस तरह से निकाल लेना है। सारे झींगे को इसी तरह से बना लेना है और बनाने के बाद हमने यहाँ पे सारे झींगे को तीन से चार पानी से धो के साफ़ कर लिए और साफ़ करने के बाद इसको दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर दी है। और ट्रांसफ़र करने के बाद इसमें जाएगा आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक, आधा नींबू का रस। और नींबू का रस डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसको ढक के आठ से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये मैरिनेट हो रहा है तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ले ली है मसाले में तीन से चार हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, दो टमाटर, दो प्याज, साथ ही में है लहसुन। इन सारे चीज़ को मिक्सर जार में डाल के स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए इसको पीस लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसालों को पीस ली है, इसको साइड में रहने देते हैं। चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे तेल गरम होने के लिए रख दी है कढ़ाई में। यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं उसमें बना लीजिएगा। मस्टर्ड ऑयल है तो इसको अच्छे से गरम करेंगे और गरम हो गया है तेल तो इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ झींगा। और झींगा डालने के बाद इसको अच्छे से हल्का सा फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो झींगा हमारा एक साइड से हो गया है तो इसको पलट देना है। और पलटने के बाद दूसरे साइड से भी झींगा को हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं झींगा दूसरे साइड से भी फ्राई हो गया है, तो इसको निकाल लेंगे। और निकालने के बाद इसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल और ऐड कर दी है और तेल गर्म हो जाने के बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे। और लो फ्लेम पे इसमें जाएगा एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट एडजस्ट कीजिएगा, जितना भी तीखा खाना पसंद करते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। और काली मिर्च पाउडर डालने के बाद इसको आधे मिनट के लिए मसालों को अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। तो इसमें जाएगा एक चम्मच बेसन और बेसन को भी मसालों के साथ अच्छे से भून लेना है जब तक इसका कच्चापन दूर ना हो जाए बेसन का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसन भी अच्छे से भुन गया है, अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो इसमें डाल देंगे टमाटर, प्याज और लहसुन का पेस्ट।
और मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक हमने मैरिनेट में भी ऐड की है तो उस हिसाब से नमक डालना है। और नमक डालने के बाद इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से मसालों को भूनना है ऑयल सेपरेट होने तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छे से पक गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है। तो इसमें डाल देंगे झींगा को और साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच चीनी, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया। और धनिया की पत्ती डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करके देंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें जाएगा पानी। तो पानी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। मैं यहाँ पे आधा गिलास के करीबन पानी डाल रही हूँ। मिक्स कर देंगे और मिक्स करके इसको ढक के लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। और तीन से चार मिनट के बाद गैस को बंद कर दी है और आप देख सकते हैं हमारा झींगा मसाला एकदम तैयार है। तो चलिए गर्मा गर्म इसको सर्विंग बॉल में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे गर्मा गर्म झींगा मसाला को हमने सर्विंग बॉल में निकाल ली है। I hope कि आज की ये सुपर टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में।